आज सुनिए दिल को छू लेने वाली ये कहानी, सासू माँ कब जाएंगी। बेटा सुन, आज आते वक्त मेरा एक काम कर देगा क्या? आशा जी ने राकेश से कहा। हाँ माँ, बोलो ना क्या काम है? राकेश ने माँ से पूछा। उधर रसोई में काम करती हुई रश्मि मन ही मन बुदबुदा रही थी। जब से आई हैं पल भर का आराम नहीं है, कभी चाय, कभी पानी, तो कभी दवा, बस दिन रात इन्हीं के आगे पीछे घूमते रहो। कल मेरा जन्मदिन है, वो भी इनकी सेवा में ही बीत जाना है। कितना मन था मेरा, सुबह सुबह नहा धोकर मंदिर जाकर पूजा करूंगी, फिर शाम को राकेश के साथ किसी मॉल में जाकर शॉपिंग करेंगे और डिनर तो हम बाहर ही करेंगे। पर ये है ना महारानी जी, इनके रहते हम बाहर कैसे जा सकते हैं भला। बाहर का खाना तो इन्हें भाता ही नहीं। पहले घर पर पकाओ फिर बाहर जाओ, क्या फायदा। कितना अच्छा था ना ये उधर अपने घर में ही रहती थी। उधर आशा जी से बात कर राकेश ऑफिस चला गया। पूरे दिन रश्मि मन ही मन सास को जली कटी सुनाती रही। ना अच्छे से उनसे बात की, ना ही उनके पास जाकर थोड़ी देर भी बैठी। राकेश इस बार घर गए थे तो माँ को जिद करके उठा लाए। अब तो सारी आजादी खत्म हो गई मेरी। सोच सोच कर रश्मि को तभी से बड़ी कोफ्त हो रही थी। रात में राकेश जब घर आए तो सबसे पहले माँ के पास गए, फिर चाय नाश्ता किया। रात को खाने के बाद जब सब सोने जा रहे थे तो आशा जी ने रश्मि को अपने कमरे में बुलाया। बहू, कल तुम्हारा जन्मदिन है ना, ये लो सलवार सूट, राकेश से कहकर मंगाया था कि तुम्हारी ही पसंद का ही लाए। कल सुबह तुम उठकर मंदिर चली जाना, नाश्ते खाने की चिंता ना करना तुम, मैं सब देख लूंगी। कल तो राकेश की छुट्टी है नहीं, पर जब वो ऑफिस से आ जाए तो तुम दोनों बाहर जाकर घूम फिर आना। आशा जी ने एक पैकेट रश्मि को देती हुई बोली, पर माँ आपको कैसे पता कि मैं मंदिर जाती हूँ नए कपड़े पहनकर? आश्चर्य से रश्मि ने पूछा। बहू, तुम हर बार मंदिर से निकलकर ही तो मुझे फोन करती हो और आशीर्वाद लेती हो, तो भला कैसे नहीं याद रहेगा मुझे? आशा जी ने कहा। रश्मि पैकेट लेकर सास को प्रणाम करके जाने लगी तो आशा जी ने उससे कहा, बहू तुम जैसे पहले रहती थी वैसे ही रहा करो, मेरी वजह से परेशान मत हुआ करो तुम।
बस जब से यहाँ आई हूँ तो लगता है घर में कोई तो है। तो बस तुम्हें अपने आसपास रखने के लिए तुमसे कुछ न कुछ काम करवाती रहती हूँ। वहाँ घर पर तो मैं सब कुछ अकेले ही करती थी ना। जी माँ, रश्मि बस इतना ही कह पाई। बाहर राकेश ये सब खड़े होकर सुन रहे थे। जैसे ही रश्मि अपने कमरे से बाहर पहुँची, राकेश ने कहा, रश्मि, जब से माँ आई हैं, तुम कभी भी उनसे ठीक से बात नहीं करती हो, ना ही उनके आसपास रहना तुम्हें पसंद है। ये सब देखकर मुझे कितनी पीड़ा होती है, ये तुम नहीं समझ सकती। पर जब माँ ने मुझे कहा कि कल बहू का जन्मदिन है, उसके लिए एक सूट ला देना और मुझे पैसे भी दिए। मना करने लगा तो बोली, तू अपनी तरफ़ से जो चाहे दे देना, ये मेरी तरफ़ से ला दे। अब बताओ, माँ के मन में तुम्हारे लिए क्या है और तुम्हारे मन में माँ के लिए क्या है? मुझे माफ़ कर दो राकेश, मैं माँ को समझ ही नहीं पा रही थी। वो जब से यहाँ आई, मुझे लगा मेरी आज़ादी खत्म हो गई, मेरा काम बढ़ गया है। पर मैं ये न सोच पाई कि वो अपने अकेलेपन की वजह से मुझे अपने आसपास रखती थी। कल माँ को भी मॉल लेकर चलेंगे हम, ठीक है ना? रश्मि ने शर्मिंदा होते हुए कहा, चलो, जल्दी ही सारी बात समझ में आ गई तुम्हें। मैं तो सोच रहा था, मेरी माँ का क्या होगा। राकेश रश्मि को देखते हुए बोला, कुछ नहीं होगा। अब माँ अपनी बहू के साथ अच्छे से रहेंगी, तुम देख लेना। रश्मि कहकर सोने चली गई। कल की सुबह उसे माँ समान सास से आशीर्वाद भी तो लेना था। इधर राकेश अब माँ को लेकर बेफिक्र हो गया और सोने चला गया। दोस्तों, यह कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा तथा प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलती हूँ ऐसी ही एक नई और अनोखी कहानी के साथ। धन्यवाद।